दीरगायू मास्टर्स कोई नियंत्र नहीं है जैसे समय बीतने और हमारे आसपास की दुनिया की ख़निक प्रक्रती नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पल्लवी और हम बात कर रहे हैं हेक्टर गार्सिया और फ्रांसेस्क मरालिस की लिखिया नूठी किताब एकिगाय के बारे में जापान के लोगों की स्वस्थ जीवन, रहन सहन और लंबी आयू का श्रे वहां की जीवन शहली और दर्शन शास्तर को जाता है जिसमें अपने एकिगाय को खोजने और उसका पालन करने को आवश्चक माना जाता है आज की कड़ी का विशह है लंबी आयू जीने वाले लोग और उनका मार्ग दर्शन लेखकों के अनुसार जब उन्होंने इस किताब की शुरुबात की ना तो उनका मकसद सिर्फ ये जानना नहीं था कि आनंद मई और दीरगायू जीवन जीने के लिए क्या जरूरी है वर्ष से भी अधिक थी ऐसे लोगों को सूपर सेंटनेरियन कहा जाता है आज की तारीख में विश्व भर में 350 से 400 लोग सूपर सेंटनेरियन की क्ष्रेणी में आते हैं ये लोग भले ही सूपर हीरो ना हूँ लेकिन एक बात होता है कि इन लोगों ने बाकी लोगों से ज् जीवन का राज कुछ यूं बताया खाना खाये नींद लीजे और दीर घायों बनिये आपको आराम करने की कला सीखनी होगी अपने अंदर जीने की इच्छा शक्ति रखें और कभी मान सहार न करें या बहुत कम करतें अपने अंदर के बच्चे को जीवित रखें और को बनाए रखें कला चाहे किसी भी प्रकार की क्यों ना हो एक एक गाय होती है यह हमारे जीवन को अर्थ देती है और अपने साथ खुशी के कई पल लाती है और सबसे अच्छी बात यह कि यह सभी पल सभी के लिए उपलप्त होते हैं जापानी कलाकार होकुसाई 88 साल की उ पर छपाय का काम करते रहे कुछ इसी तरहा अभिनेता क्रिस्टोफर प्लमा 86 साल के होने पर भी काम के प्रती अपने प्रेम को व्यक्त करते हुए कहते थे कि अगर स्टेज पर काम करते हुए उनकी मृत्य हो जाए तो दुनिया छोड़के जाने का यह सबसे अच्छा मार् पर देखने और सुनने की क्षमता बढ़ती चाती है उन्हें अपने बुढ़ापे में हर रोज नए नए चीज़े निखाई देती थी जिनकी वज़स से वो नए नए चित्र बनाने में सभल हो पाते थे तो देखा आपने शरीर बुढ़ा हो जाने पर भी इन सब लोगोंन में लगता है कि हम सब देख चुके, सब जान चुके और हमें अब सब मालूम है लेकिन अगर आप कौन हैं, कहां से आए हैं और कहां जाना हैं जैसे विशेयों पर आप पढ़ना शुरू करेंगे ना तब आपको महसूस होगा कि आप कितना कम जानते हैं जन्म मृत्यों की जानकारी रखने के लिए अमेरिका के पास तगड़ी सिविल रेजिस्ट्री है, शायद इसलिए यहाँ ज्यादा लंबी आयू के लोग होने के सुबूत मिलते हैं, लेकिन बास्तव में जापान में ही सबसे ज्यादा लंबी आयू के लोग रहते हैं, उन अपनी संस्कृती से जुड़ी रहना, ये सभी बातें उनकी लंबी आयू में युगदान करती हैं, टीम भाबना, मिलजुल कर रहना और जीवन के अंत तक किसी ना किसी कला में सक्रिया रहना, ये सभी बातें जापानी लोगों की लंबी आयू का राज हैं, हेक्टर गार् प्रिवर्तन को स्वीकार करके अपनी जीवन का सार ढूनना ही हमारा एकिगाय है। शतायू लोगुं की सीख बहुत से किताबیں बेस्ट सलस की रूप में पूरी दुनिया में पढ़ी जाती है। जापानी दर्शन और आध्यात्म में ऐसा मानना है कि हर एक के जीवन का एक एकिगाय होता है। एकिगाय हम सब के अंदर छुपा होता है। उनकी लंबी आयू, तत्व ग्यान और एकिगाय के रास के बारे में भी जानकारी हासल की। उन्हें ये जानकर बेहत बेहत खुशी हुई कि कोई उनपर किताब लिखना और डॉक्यूमंटरी बनाना चाहता है। उनके बताय कुछ गहन रास इस प्रकार थे। चिन्ता न करें। लंबी आयू का रास है कभी चिन्ता न करना। मन से सदा युवा रहना और खुद को कभी बूढ़ा ना होनी देना। खुले मन से, हस्ते हस्ते, जीवन में आने वाले सभी परचित और अपरचित लोगों से मिलना। ताकि हर कोई आपसे मिलने के लिए उत्साहित रहे। चिन्ता दूर करने का सबसे सरल उपाय है लोगों के साथ घुल मिलकर रहना और उनसे बातचीत करना। वहाँ के कई लोग इस क्रिया को अपनाते हुए आगे बढ़कर सबसे बात करते हैं, दोबारा मिलनी के प्लान बनाते हैं और उसके बाद घर पर आकर अपने बगीचे में लगी सबसीयों की देख फाल करते हैं और दोपहर बाद फिर दोस्तों से मिलनी निकल जाते हैं। जैसे इस टापो के बहुत से लोग सुभा छे बजे उठकर अपने बगीचे में खुद की लगाई हुई सबसीयों और पौधों को देखना बहुत पसंद करते हैं। परस तक जीएंगे। बजूं का स्मरण करना बहुत जरूरी है। दिन की शवात राथना से की जाए तो दिन अच्छा ही गुजरता है। हाफती में एक बार कम से कम दोस्तों से मिलकर आनन दित होना भी जरूरी है। लंबी आयू के लिए ये तीन चीज़े बहुत जरूरी हैं। स्वस्थ शरीर के लिए व्यायाम, अच्छा आहार और मित्र परिवार। अपनी दोस्ती को सीच दे रहें। उनसे रोज मिलना और गपशब करना इन लोगों की जीवन में इंधन का काम करता है। ये पता होना कि वो अपने दोस्तों से अगले दिन फिर उसी जगा और समय पर मिलेंगे, कई लोगों के लिए बहुत जरूरी होता है। अपनी पसंद के लोगों से नियमे त्रूप से मिलना और बातचीत करना ही उनकी लंबी आयू का रास होता है। रहा चलते स्कूल जाते बच्चों से मुस्कुरा कर बात करना, लोगों को गाड़ी धीमी चलाने की सलाहा देना, महिलाओं का अभिवादन करना, ऐसे बहुत से काम हैं जो जापान के लोगों के लिए दिन चर्या का हिस्सा है। इत्मिनान से जीएं, जल्दबाजी न करें, हर काम की गती थोड़ी धीमी रखें, आराम से और तसली से जीना ही वहां के कई लोगों की लंबी आयू का कारण है। छोटी छोटी चीजों में भी आनन लेना और हर मौसम में शान्ती से जीना उनकी लंबी आयू का राज है। और सबसे जरूरी बात, सकारात्मग बने। अपने आपको रोज याद दिलाएं कि आपका आने वाला दिन स्वास्त है और उर्जा से भरा होगा जिसका आपको पूरा लाव उठाना है। कितनी भी उम्रों हो जाए, खुद को हमेशा युवाही समझे और ये मान लें कि आपको बहुत कुछ करना है। दिल खोल कर हसिये, जहां जाएए, खुश्यां बेखेर कराएए। अपने आपको सदा सौभा किशाली समझे और जीवन से आपको जो कुछ भी मिला है न, उसे समाज को वापस लोटाइए। अच्छा जीवन जीते रहना ही लंबी आयू का राज है। तो आप भी इन सब बातों को मन से अपनाएए और अपनी जीवन में आनंद का स्वागत कीजिए। हम इस सुन्दर किताब पर अपनी ये चर्चा जारी रखेंगे। आप भी बनी रहें हमारे साथ। इश्वर का अंच गासिया और फ्रांसेस मरालेस ने मिलकर लिखाए और अब तक इस किताब की करोडों प्रतियां बिख चुकी है। नमस्कार मैं हूँ आपके साथ पल्लवी और आए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। तो जापानी दर्शन और आध्यात्म में ऐसा मानना है कि हर एक की जीवन का एक एकिगाए होता है। एकिगाए हम सब के लिए होता है और हम सब के अंदर होता है। कुछ लोगों को ये एकिगाए मिल जाता है और कुछ लोग इसकी खोज में लगे रहते हैं। इस बुक सामरी के पिछले भाग में हमने जाना जापान के एक छोटी से शहर ओकी नावा में रहने वाले शतायों लोगों के खुशाली और लंबी आयों के पीछे क्या राज हैं। ऐसे कौन से नियम, कानून या रीती रिवाज हैं जिनका पालन करके जापान की लोग तुनिया भर में न सिर्फ सबसे अधिक जीते हैं बलकि सबसे अच्छा जीवन जीते हैं। हाई अब बात करते हैं कि लेखकों की इस टीम ने वहां तक पहुँचने का सफर कैसे तै किया और उनकी शुरुवाती अनुभग कैसे रहे। किताब का काम शुरू किये हुए करीब एक बरस बीच चुका था लेकिन अभी तक इन लोगों ने जापान के इस गावों में प्रवेश नहीं किया था। समय वही थम गया हूँ, रुख गया हूँ क्योंकि वहां के लोग सिर्फ उसी क्षण में जीने में विश्वास रखते थे। उनकी सडक के आत्रा भी बहुत सुंदर और सुखद रही क्योंकि वह जिस रास्ते से जा रहे थे न, उसकी एक और समंदर था और दूसरी और यान भारू जंगल से भरा हुआ पहाड। रह में कए सारे छोटी-छोटी घर और दुकाने थी, जो अपने आप में जापानी संस्कृती से परिपून थी। अपनी मंजल पर पहुँचकर उनकी मेजबान ताय रा और यूकी नाम की महिलाओं ने उनका स्वागत किया। यूकी अठासी वर्ष की थी और कार चलाकर उन्हें इक होटेल में खाना खिलाने भी ले गए। उन्हें अपने कार चलाने की कोशल पर बहुत मान था और वो उनके चेहरे से साव छलक रहा था। रेस्टरान पहुँचकर लेखकों को जो सबसे पहला ग्यान मिला वो ये था कि वहाँ खाना खाने को जीवन का महत्वपूर्णंग नहीं माना जाता। खाने से आपकी लंबी आयू पर सचमेर कुछ खास प्रभाव नहीं पढ़ता है। नहीं खाने से अवश्य पढ़ता है। यूकी ने हस्ते हुए कहा था। असली वज़ा है खुशी-खुशी जीवन जीना और अपनी आज को अच्छी तरह से बिताना। क्या आप जानते हैं ओगी मी में बार नहीं है। रेस्टरांज की संख्या भी बहुत कम हैं क्योंकि वहाँ खुशी की व्याक्या थोड़ी से अलग है। वहाँ पर लोग एक दूसरे से सामाजिक केंद्रों में मिलते हैं। कस्पों को छोटे-छोटे हिस्सों में बाटा गया है। हर हिस्से का एक प्रमुक होता है। और कुछ लोगों को कला, त्योहार, सामाजिक कार्य और लंबी आयू जैसे विभागों के लिए नियुक्त किया जाता है। जे हां, लंबी आयू यहां एक विभाग है और लोग सबसे अधिक इसी विभाग के उध्यान देते हैं। और इसके बाद ये लोग एक जन्म दिन की पार्टी में पहुंचे जहां करीब 20 लोग थे। उस ग्रूप में सबसे छोटे सदस्य की आयू 83 वर्ष की थी और जिसका जन्म दिन मनाय जा रहा था वो 99 बरस पूरे कर रही थी। सौवए साल में प्रवेश कर रही इस वहिलानी मुंबती फूप कर पार्टी में आये सभी लोगों का आभार व्यक्त किया और किसी जवान इंसान की बर्थने पार्टी की तरह नाच गा कर आनन्द इठाया। ये उस समोह की पहली पाटी जरूर थी पर आखरी नहीं। वहां हफता भर रहने पर उन्होंने इस तरह की कई और चश्न में भाग लिया। को मारा जाता है। वहां के लोग आपस में प्रतियोगिताया आयोजित करते रहते हैं और इस खेल में सम्मिलित होने के लिए उम्र की कोई शर्ट नहीं होती। ये लोग पड़ी खुशी खुशी इसमें शामिल होने पहुँचे लेकिन जल्दी 104 वर्ष के एक महिला के सबी लोग बहुत खुश थे। इसलिए हार जीत की परवाह के बिना वो दिन बहुत ही सुखत तरीके से बीट गया। यहां के लोग मानते हैं कि हर इंसान में ईश्वर का अंश आनी माबूई होता है। ये चैतन्य का अंश होता है और हमारे जीवन का असली स्रोथ भी। य श्याद इसलिए यहां हर कोई एक दूसरे को इतना सम्मान और फ्रेम देता है। सुखी जीवन जीने के लिए स्यादा कुछ नहीं चाहिए। आप इकिगाई के इस यात्रा में हमारे साथ बने रहिए अभी बहुत कुछ सीखना बाकि है। गानपान में जो इस प्रांथ में दुनिया की सबसे अधिक लंबी आयू वाले लोग रहते हैं। कैसे ये लोग बहुत अच्छे स्वास्त के साथ एक लंबा जीवन व्यतीत करते हैं। आए जानते हैं इसकी कुछ कारण। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी। से अधिक शतायू यानी 100 साल से लंबी उम्र के लोग रहते हैं। सितंबर 2016 में विश्व स्वास्ति संगठन द्वारा के गए सर्वेक्षन के अनसार फ्रतीक मिलियन लोगों के लिए 520 से अधिक शताबदी की सूचना दी गई थी। एक अन्य अधियन जो जापान, उसके प्रांत उकिनावा, स्वीडन और संयुक्त राज्य अमेरिका में जीवन प्रत्याशा की तुलना करता है। ये दर्शाता है कि जापान में जीवन प्रत्याशा अपने आप में ही काफी अधिक है। देश की सबसे लंबे समय तक जीवित रहने वाली नागरेकों में इसे एक थे। जापानियों के पास लंबे जीवन के कौन से रहस्य हैं। ओकिनावा के बारे में ऐसा क्या है, जो इसे जीवन प्रत्याशा के मामली में सर्वश्रेष्ट बनाता है। विशेशक के बताते हैं कि ओकिनावा जापान का एक मात्र ऐसा प्रांथ है जहां रेल गाडिया नहीं है। इसके निवासियों को वाहन न चलाने पर पैदल या साइकल से चलना पड़ता है। ये एक मात्र ऐसा प्रांथ है जो प्रती तिन 10 क्राम से कम नमक खानी की जापानी सरकार की सिफारिश का पालन करने में काम्याब रहा है। इसका श्रे ओकिनावा की मिर्कल डाइट को भी जाता है। ओकिनावा में रिदय रोग से मृत्ती होनी की दर जापान में सबसे कम है और इसका निश्चित कारण है वहाँ के निवासियों का खानपान। ये कोई संयोग नहीं कि पोशन पन होनी वाली किसी भी वारता या पानल में ओकिनावा डाइट की चर्चा दुनिया भर में अकसर की जाती है। ओकिनावा में आहार पर सबसे ठोस डेटा माकोटो सुजू की नाम के खृदय रोग विशेशक गिद्वारा के गया अध्ययनों से आता है। चिन्होंने 1970 से अब तक ओकिनावा में पोशन और उम्र बढ़ने पर 700 से अधिक वैग्यानिक लेक प्रकाशित किये हैं। इस विशेपर दी ओकिनावा प्रोग्राम नामक एक बुस्तक भी प्रकाशित हो चुकी है, जिसे डायत बुक की बाइबल माना जाता है। इस किताब के द्वारा वो इन निशकर्ष पर पहुँचे। स्थाने लोग कई तरह के खादे पदार्थ खाते हैं, खास कर सबसियां। यहां खाने में हुने वाली विविदता भी एक आवश्चक भूमी का निभाती है। ओकिनावा के शतायू लोगों के एक अधियन से पता चला है कि वो नियमित रूप से मसालों सहित 206 तरह के विभिन खादे पदार्थ खाते हैं। उन्होंने नियमित रूप से हर दिन 18 अलग-अलग खादे पतार्थ खाए, जो हमारी Fast Food संस्कृती के बिलकुल उलट है। वो लोग दिन में 7 अलग-अलग प्रकार के फलों और सबजियों का सेवन करते हैं और कम से कम 5 पार फलों और सबजियां खाते हैं। आपके खाने में भरपूर पोशन और मेज पर पर्याप्त विविदता है या नहीं है, ये जाचने का सबसे आसान तरीका ये सुनिश्चित करना है कि आप हर दिन इंद्रधनुष खा रहे हैं। आधार हैं। प्रति सब्ताह औसतन तीन बार मचली खाते हैं। आधा नमक खाते हैं। एक आम जापानी के 12 ग्राम की तुल्णा में हर दिन 7 ग्राम। ये लोग जापान के बागी हिस्सों की तुल्णा में बहुत कम कैलोरीज का उपभोग करते हैं। प्रति दिन 2067 के बजाए सिर्फ 1785। उकिनावा के साथ साथ दुनिया भर में मौजूद बाकी के ब्लू जोन में भी ये कम कैलोरीग की मात्रा का उपभोग आम बात है। तो सुना आपने, एक स्वस्त और सुचारू जीवन के लिए एक सही डायट कितनी जरूरी है। अगले भाग में चर्चा करेंगे दीक गाए डायट के पार्ट टू पर। आप भी हमारे साथ जुड़े रहे। जापानी जीवन दर्शन पर अब तक की लिखी गई सबसे सफल किताब इक गाए की चर्चा हो और इक गाए डायट के बारे में विस्तार से बात ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ पल्लवी और बात हो रही है, हमारे रोजमर्रा के जीवन के सबसे अभिन अंग हमारे भोजन की। जिसे जापानी में हारा हची बू की रूप में जाना जाता है, हारा हची बू को लागू करने का एक आसान तरीका है, मिठाई को छोड़ना, साथ ही इसे पूरी तरह मानना बहुत मुश्किल नहीं है, जब आपको लगे कि आपका पेट लगभग भर गया है, लेकिन जापानी सी भूक रहनी चाहिए, यही कारण है कि पश्चिम की तुलना में जापान में परूसी गई भाग का आकार बहुत छोटा होता है, इसके जगाद छोटी छोटी प्लेटों में चावल के साथ दूसरी प्लेटों में सबसिया, एक कटूरी सूप और थोड़ा सा जैन बौध धर्म पर बारहमी शताबदी की पुस्तके भी आमतोर पर जितना आप चाहें, उसका सिर्फ दो तिहाय खाना खाने की सलाह देती हैं, पूर्व में सभी बौध मंदरों में एक से कम भोजन करना आम बात है, शाद बौध धर्म ने 900 साल पहले ही क्यालरी सेवन को सीमित करने के लाभूं को पहचान लिया था, तो ये तैरहा कि लंबे समय तक जीने के लिए कम खाना खाना चाहिए, शायर ही कोई होगा जो इस विचार को चुनोती देगा, निश्यत रूप से हमारे शरीर के अपेक्षा से कम क्यालरी खाने से दीर खायों में व्रिधी होत जो हमारे क्यालरी सेवन में धेरों बढ़त करते हैं, लेकिन पोशन मूल्य से बहुत कम प्रदान करते हैं, यहां जिस तरह की क्यालरी प्रतिबंद पर चर्चा हो रही है, वो आपके जीवन में वर्षों को जोडने के सबसे प्रभावी तरीकों में से एक है, यदि शरीर नियमित रूप से पर्यापत या बहुत अधे क्यालरी का सेवन करता है, तो वो सुस्त हो जाता है, और केवल खाना पचाने पर ही महत्वपूर्ण उर्जा खर्च करने लगता है, क्यालरी रिस्ट्रिक्शन का एक और लाब यह है कि यह शरीर में IGF-1 यानि इंसुलिन जैस विकास कारक के स्तर को कम करता है, IGF-1 एक प्रोटीन है जो उम्र बढ़ने की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ऐसा लगता है कि मनुश्यों जानवनों की उम्र का एक कारण उनके रक्त में इस प्रोटीन की अधिकता है, क्या सिर्फ क्यालरी के साथ थोड़ा सा कालरी कंट्रोल, मोटापे, टाइब 2 डायबिटीज, सूजन, उच्य रक्त चाप और रुदे रोग के खिलाफ एक शक्त शाली सुरक्षात्मक प्रभाव डालता है, और कैंसर जैसे जोखिम कारकों को कम करता है, हर रोज अगर खाना खाने के 80 प्रतिश से खाने के सलाहा देता है, इसके कई लाब हैं, जैसे कि इस तरह का अपवास पाचन तंतर को साफ करने में मदद करता है, और पेट को भी थोड़ा सा आराम देता है, ओकिनावा डायट फ्राकृतिक अंटि ऑक्सिदन्स से भरपूर होती है, ये अंटि ऑक्सिदन्स कोशिक प्रक्रिया को धीमा करते हैं, और शरीर को नुकसान पहुचने वाले और ओम्र बढ़ने में तेजी लाने वाले मुक्त कड़ों को निश्क्रिया करते हैं, जैसे कि ग्रीन टी के आंटि ऑक्सिदन्स शक्ती सब जानते हैं, और इस पर बाद में अधिक विस्तार से चर्चा की जाएगी, क्यूंकि ये आंटिय ऑक्सिदन्स में समरिध्ध हैं और इस खेत्र में लगभग हर दिन खाय जाते हैं, इसलिए इन 15 खास खादे पदार्थों को उकिनावा में जीवन शक्ती की कूनजी माना जाता है, टूफू, मीसो, टूना, गाजर, गोया यानि कड़व या कच्चा, शकरकंद और काली मिर्च, शिकुवासा ओकिनावा का बहुत ही उच्छ कोटि का एक खटा भल है और ओगी मी पूरे जापान में इसका सबसे बड़ा उत्पातक है, इसके रस को पहले पानी से पतला के बिना पीना संभव है, इसका स्वात कहीं कहीं नीमबू की मात्रा अधिक होती है, लेकिन उकिनावा के शिकुवास में संत्री की तुलना में 40 गुना अधिक होती है, नॉबलेटन का सेवन हमीं कैंसर, टाइप 2 डाइबिटीज और मुटापे से बचाता है, इनका उप्योग कई पारंपरेक व्यंजनों और भोजन में स्वात उड़ा जाता है, शहर में जन्मदिन की पार्टियों में शोद करती समय लेखक की टीम को भी शिकुवासा केख खिलाया गया था, एकी गाई पर चर्चा भी वाकी है, आप भी बनी रहे हमारे साथ, शतायो जीवन के व्यायाम, भाग एक, नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ पानी दर्शन को बहुत ही खुपसूरती से समझाती, पूरी दुनिया में प्रसिध किताब एकी गाई, इस बेस्सेलिंग किताब को लिखा है हेक्टर गार्सिया और फ्रांसास्क मरालेस की जोड़ी ने, जोकि स्पेन की रहने वाले हैं, आज की चर्चा का विशे है, स्व से अधिक चलने वाले होते हैं, जी, जब लेखकोनी दीरघायू गाउं उगीमी का दौरा किया, तो उन्होंने पाया कि 80 और 90 वर्ष से अधिक उम्र के लोग अभी भी सक्रिया हैं, वो घर पर खिड़की से बाहर देखते हुए या आखबार पढ़ते हुए नजर नहीं आ वो जिम नहीं जाते या गेहन व्यायाम नहीं करते, लेकिन वो अपने दैनिक दिंचर्या के दोरान लगभग कभी भी चलना बंद नहीं करते, अगर हम किसी शहर में रहते हैं, तो हमें हर दिन फ्राकृतिक और स्वस्थ तरीके से चलना मुश्किल हो सकता है, लेकिन हम ऐस देशों में स्वास्थे को बढ़ावा देने के लिए उनका उप्योग सदियों से किया जाता रहा है, योग मोल रूप से भारत से है, लेकिन जापान में बहुत लोकप्रिया है, और चीन के चिंगोंग और ताइची किसी व्यक्ति के शरीर और दिमाख के बीच सामंजस से बनाने की कोशिश करते हैं ताकि वो ताकत, खुशी और शांती की साथ दुनिया का सामना कर सकें, उन्हें युवाओं के अमरित की रूप में जाना जाता है और विज्ञान ने इस दावे का समर्धन किया है, ये हलके व्यायाम असाधारन लाभ प्रदान करते हैं और विश पेशियों के टोनिंग और लचीलेपन में सुधार करने के लिए इसके भावनात्मक लाभ उतने ही महत्वपूर्ण है, ये तनाव और अफसात के खिलाफ एक महान धाल है, आपको हर तिन एक घर तिन एक घंटे जिम जाने अमारितान दौरने की जरूरत नहीं है, जैसा कि जापानी शतायों हमें दिखाते हैं, आपको बस अपने दिन में हलचल जोडने की जरूरत है, इसमें से किसी भी पूर्वी अनुशासन का नियमित रूप से अभ्यास करना ऐसा करने का एक शानदार तरीका है, रेडियो ताइसो एक ऐसी ही शारीरिक गतिविथी है, जिसकी चर्चा लेखक ने इस किताब में की है, ये सुभा की वाम अप एक्सेसाइज दूसरे विश्व युद्ध से पहले की समय से मौजूद है, इसके नाम में रेडियो तब से लगाया गया है, जब इसके अभ्यास के निर्देश रेडियो पर प्रसारित किये जाते थे, लेकि पर स्कूलों में कक्षाई शुरू होने से पहले और व्यवसायों में काम शुरू होने से पहले, जब ये अभ्यास एक बड़े समुह में किये जाते हैं, तो ये आमतोर पर एक खेर के मैदान में या एक बड़े स्वागत कक्ष में होते हैं, और आमतोर पर इनमें किसी प्र तिष्ठित रेडियो ताइसु अभ्यासों में से एक में बस अपनी बाहूं को अपने सिर के ऊपर उठाना और फिर उन्हें गोलाकार गते में नीचे लाना शामिल है। किताबे पढ़ते समय, स्मार्टफोन का उप्योग करते समय या कमप्यूटर पर कुछ लिखते या पढ़ते समय हमारी बाहिं हमेशा नीचे होती है। किताबे पढ़ते समय, स्मार्टफोन का अभ्यास करने में मदद करता है। इस तरह की अनिक गत्विधियां हैं जो एक स्वस्थ, सरल और लंबा जीवन जीने में मदद करती है। आगे आने वाली भागों में हम इस पर चर्चा करते रहेंगे। आप भी हमारी साथ जुड़ी रहें। करते हैंहें ट्यूल सुनल करते हैंहें। करते हैंहें तरह करते हैं सcking ऐतो算 हैं he